Hi, welcome on Easy Learning. Now we are going to study the next part of BPCE-011 from School Psychology Block 3 Unit 2. This is part 3. तो इस पार्ट में हम जो है आपको मेजर जो ब्रेन स्ट्रक्चर है उसके बारे में जानेंगे कि मुख्य जो है ब्रेन स्ट्रक्चर क्या-क्या होते हैं। देखिए इसमें जो सबसे पहला जो होते हैं, खास करके ये किसने बताया, तो ये न्यूरो एनाटॉमिस्ट ने ये बात की बताई है। और इसने जो ब्रेन के अंदर जो है अलग-अलग छोटे-छोटे सब डिवीज़न किए हैं, ठीक है, इसको डिवाइड करते हैं और ब्रेन को तीन सब डिवीज़न में इसको बांटते हैं। जो सबसे पहला है उसमें है हिंड ब्रेन, उसके बाद है मिड ब्रेन, उसके बाद है आपका फोर ब्रेन। तो हिंड ब्रेन जो है आपका, basic bodily functions are regulated by the structure of the hind brain which include, कहते हैं आपका जो शरीर में जो बेसिक बॉडी फंक्शंस होते हैं इसको किसके द्वारा चलाई जाती है, रेगुलेट की जाती है, तो हिंड ब्रेन के स्ट्रक्चर के द्वारा। अब ये हिंड ब्रेन में होते क्या सब हैं, तो इसमें आपके होते हैं मेडुला, पॉन्स और सेरिबेलम, ठीक है, ये होते हैं आपके हिंड ब्रेन में, मेडुला, पॉन्स और सेरिब्रम। अब ये सबके अलग-अलग फंक्शन भी यहाँ पे दे रखे हैं नीचे में, देखिए। The medulla controls various bodily functions. आप जो भी काम अलग-अलग प्रकार के कर रहे होते हैं शरीर में, उन सभी को मेडुला कंट्रोल करती है। इन्वॉल्व इन सस्टेनिंग लाइफ, कि आप अपने जीवन कैसे चलाएं, ठीक है, सस्टेनिंग लाइफ हुआ। दूसरा है आपका इसमें हार्ट रेट भी आपका इंक्लूड होता है, ब्लड प्रेशर और रेस्पिरेशन, जो सांस लेने की क्रिया होती है। The pons serves various functions in regulating stages of sleep. जो पॉन्स क्या करते हैं, जो आपको सोने की अलग-अलग अवस्था है उसको चलाने का जो कार्य है उसको जो है काम कराती है या उसमें अपना हेल्प करती है। जो सेरिबेलम होता है serves as a control centre in helping to coordinate physical movement. ये एक कंट्रोल सेंटर के रूप में काम करती है सेरिबेलम, ठीक है, जिससे कि जो फिजिकल मूवमेंट है आपका, जो शारीरिक जो आपका मूवमेंट है उसको कोऑर्डिनेट करने में, उसको मदद करने में या उसको आगे बढ़ाने में आपको मदद कर सके। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ये तो आपका था हिंड ब्रेन का, आप देखते हैं मिड ब्रेन में। तो मिड ब्रेन जो आपका है, mid brain also is involved in the control of some other activities, specially those related to fighting and sex. Mid brain क्या करते हैं, कुछ अगर अलग प्रकार के जो मोटर एक्टिविटीज़ होते हैं, मसल एक्टिविटीज़ होते हैं, इन सभी को कंट्रोल करने में शामिल होते हैं। खास करके ये आपको जब आप लड़ाई झगड़ा कर रहे होते हैं या आपके मन में जब सेक्स संबंधित बातें चल रही होती है, तो उन सभी से संबंधित बातों को मिड ब्रेन जो है ये कंट्रोल करती है। इसके बाद जो नेक्स्ट है वह आपका है फोर ब्रेन।
The forebrain evolved more recently than the hindbrain and midbrain. कहते हैं, अ, मिड, हिंड ब्रेन और मिड ब्रेन की तुलना में फोर ब्रेन जो है अभी अभी इसका बहुत हाल फिलहाल में इसको डेवलप किया गया है, इवॉल्व किया गया है, समय के साथ ये विकसित हुआ है। And therefore is the site of most sensory, emotional and cognitive processes. और इस कारण से जो सेंसरी होते हैं, इमोशनल होते हैं और कॉग्निटिव प्रोसेस होते हैं, उसका यह एक जगह या अड्डा बना हुआ है। ठीक है, सेंसरी जानते ही हैं, जो सेंस से संबंधित, इमोशन से संबंधित और कॉग्निटिव सोचने विचारने की जो कार्य होती है उसे कॉग्निटिव प्रोसेसेस कहा जाता है। These higher mental processes of the forebrain are linked with the midbrain and hindbrain by the limbic system. ये जो उच्च किस्म की जो मेंटल प्रोसेसेस होती है फोर ब्रेन की, ये आपका मिड ब्रेन के साथ जुड़े होते हैं और हिंड ब्रेन के साथ जुड़े होते हैं बाय the limbic system के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट आपका लिम्बिक सिस्टम क्या होते हैं देखिए। The limbic system is made up of a very variety of different brain structure. ये लिम्बिक सिस्टम अनेक प्रकार के जो ब्रेन स्ट्रक्चर होते हैं, अलग-अलग प्रकार के उनसे बने होते हैं, that are central to the regulation of emotion and basic learning processes, जो कि एक मुख्य केंद्र होते हैं या सेंट्रल होते हैं आपकी इमोशन या मुख्य जो आपका बेसिक लर्निंग प्रोसेसेस है उसको नियमित करने के लिए या उसको चलाने के लिए। इसके बाद जो नेक्स्ट है वह है spinal cord. The spinal cord is also bundle of neurons that carries message to messages to and from the body to the brain that is responsible for a very fast life-saving reflexes. कहते हैं ये एक बहुत बंडल्स, बहुत बड़ा सा न्यूरॉन्स होते हैं जो मैसेज को या ले जाते हैं या आपके ब्रेन से जो है आपके बॉडी में, वही कह रहे हैं and from the body to the brain, हाँ बॉडी से ब्रेन की तरफ ले जाते हैं। ठीक है, और ये काम करते हुए और ये काम करने में ये बहुत फास्ट होते हैं और ये हमारी लाइफ को जो है सेविंग करने का भी काम करते हैं। Damage to any of these areas of brain of the parts of the these areas would cause mental disorders और एबनॉर्मलिटीज। कहते हैं अगर इन क्षेत्रों में से किसी भी पार्ट में अगर क्षतिग्रस्त हो जाती है, डैमेज हो जाती है, किसी भी प्रकार के नुकसान होती है, तो ये हमारे अंदर मेंटल डिसऑर्डर या एबनॉर्मलिटीज़ का कारण बन ही जाएगी। तो चलिए नेक्स्ट पार्ट ऑफ वीडियो में हम जो है आगे आपको साइकोलॉजिकल फैक्टर्स एबनॉर्मेलिटी के हैं उनके बारे में जानेंगे, वहाँ से शुरू करेंगे, जिसमें जॉन, जॉन बॉल्बी के बारे में जानेंगे सबसे पहले।